एक कचहरी का दृश्य है, कोर्ट का सीन है, कोर्ट के प्रोसीडिंग्स, कचहरी का कार्य जारी है। जज अपनी जगह हुआ बैठे हुए हैं, अपनी जगह पर बैठे हुए हैं और लोग हैं जो इस मुकदमे को देखने आए हैं, सुनने आए हैं। और एक दोषी कटघरे में खड़ा हुआ है जिस पे दोष है, अभी तक प्रूव नहीं हुआ है कि ये वास्तव में दोषी है, लेकिन दोष लगाया गया है इस पर, है ना। और इसको बचाने के लिए एक वकील पूरी मेहनत कर रहा था और जज को कन्विंस करने की कोशिश कर रहा था। और बाहर के कोर्ट्स में ना केवल जज होता है लेकिन ज्योरी भी होती है। तो ज्योरी बारह नागरिकों का एक ग्रुप होता है जो एट रैंडम बुलाए जाते हैं और वो बारह नागरिक ध्यान से सुनते हैं, चुने जाते हैं और बारह नागरिक ध्यान से सुनते हैं और फिर अपना जजमेंट आपस में बात करके वो जज को बताते हैं और फिर जज फाइनल जजमेंट देता है ज्योरी के जजमेंट के आधार पर। उसके विरोध में वो नॉर्मली नहीं जाता है। तो ये वकील पूरी कोशिश कर रहा था कि मेरा जो ग्राहक है, मेरा क्लाइंट दोषी नहीं है। अब दोष क्या लगा था उस पर? दोष ये लगा था कि इस आदमी ने किसी की हत्या की है और हत्या तो की है उसने, लेकिन उस आदमी का शरीर अब तक नहीं मिला, उस आदमी की लाश अब तक नहीं मिली। तो वकील का यह कहना था ज्योरी को कि जब लाश ही नहीं मिली है और कोई सबूत ही नहीं है तो फिर आप मेरे ग्राहक को दोषी कैसे साबित कर सकते हो? इसको कैसे तुम जेल भेजकर मृत्यु दंड दे सकते हो या पूरे जीवन भर इसको जेल में कैसे भेज सकते हो? इसने हत्या की या ना की, ये किसको मालूम, लाश ही नहीं है हमारे पास। और जो सामने का वकील था वो भी अपने आ, जो आर्ग्यूमेंट्स थे, बहस थी, वो पेश कर रहा था और वो काफी मजबूत हो रहा था। तो ये वकील जो इस दोषी को बचाना चाह रहा था, उसने सोचा कि मुझे लोगों के माइंड को बदलना पड़ेगा साइकोलॉजिकली, मनोवैज्ञानिक तरीके से ज्योरी के लोगों के दिमागों को मुझे कैप्चर करना पड़ेगा। तो उसने क्या किया, उसने ज्योरी को यह कहा कि देखो, मैं तुम्हें बता रहा हूं कि एक मिनट के अंदर जो व्यक्ति जिसके बारे में आप कहते हैं कि मेरे ग्राहक ने मार दिया, वो व्यक्ति अभी इस दरवाजे के अंदर आने वाला है, जो कोर्ट रूम है उसके अंदर प्रवेश करने वाला है। और सब दरवाजे की तरफ देखने लगे। उसको लगा कि इससे मैं थोड़ा इनको समझाने की कोशिश करूंगा, जब लाश ही नहीं है तो आप भी सोचते हैं कि शायद वो आ जाए। लेकिन एक मिनट बीत गई, कोई नहीं आया। और तब इस वकील ने उस ज्यूरी मेंबर्स को वापस कहा कि देखिए, जब लाश ही नहीं है तो कैसे आप कह सकते हो कि वो मेरा ग्राहक हत्यारा है या नहीं है। तो फिर ज्यूरी को टाइम दिया गया कि वो अपना जजमेंट फाइनल करे। तो ज्यूरी मेंबर बाहर जाते हैं, एक और कमरा होता है जहां पर वो टेबल चेयर्स पे बैठते हैं और आपस में डिस्कस करते हैं। और एक ज्यूरी मेंबर का एक लीडर होता है जो फाइनल जवाब देता है, उसको फोरमैन कहते हैं। तो आते हैं वो वापस बैठ जाते हैं सब, और जज पूछता है कि ज्यूरी क्या आप किसी नतीजे पर पहुंचे? तो फोरमैन कहता है हाँ जज साहब, हमने अपना नतीजा बना लिया है। बोला बताइए। तो फिर वो खड़ा होता है, फिर एक कागज खोलता है जिसपे वही चीज लिखी होती है जो फिर जज को दिया जाता है, कोर्ट को दिया जाता है। और कहता है हम इस व्यक्ति को पूरी तौर से दोषी मानते हैं, इसने वास्तव में हत्या की है। और जज भी जजमेंट वही दे देता है कि ये दोषी है। तो वकील बाद में पूछता है, अरे जब मैंने कहा कि ये अंदर आने वाला है जो जिसकी हत्या हुई है, तो आप तो सब दरवाजे की तरफ देख रहे थे, यानी आपके दिल में भी था ये आ जाएगा। तो फोरमैन ने कहा हाँ हम सब ने तो देखा, लेकिन तुम्हारा ग्राहक उसने एक भी बार दरवाजे की तरफ ना देखा, यानी वो पकड़ा गया, उसको मालूम था कि मरा हुआ है तो कैसे आ सकता है, है ना। तो हम देखते हैं कि कैसे छिपे हुए पाप भी प्रकट हो जाते हैं और निश्चित रूप से प्रकट होंगे। उन पापों के लिए मनुष्य का न्याय किया जाएगा। वचन में लिखा है गिनती बत्तीस में कि देख तूने परमेश्वर के विरोध में पाप किया है और निश्चित रहे कि तेरा पाप तुझे ढूंढ निकालेगा। तुम कितना भी अपने पाप को छिपाने की कोशिश करो, एक दिन तुम्हारा पाप ही तुम्हें ढूंढ निकालेगा। जैसे उस दोषी के साथ हुआ जो कटघरे में खड़ा था, उसके एक एक्शन से वो पकड़ा गया, या एक्शन ना करने से। अगर वो देख लेता दरवाजे की तरफ तो शायद किसी का दिमाग ना चलता। लेकिन जब उसने देखा ही नहीं दरवाजे की तरफ, तो ज्यूरी को निश्चय हो गया कि इसी ने हत्या की है, इसलिए उसको मालूम है आ ही नहीं सकता। जो अपने पापों को छिपाता है, ढांपता है, वो कभी सफल ना होगा। परंतु जो अपने पाप को मानता है, छोड़ देता है, वो परमेश्वर की दया को पाएगा। परमेश्वर बहुत दयावंत है। नीतिवचन अट्ठाईस तेरह से मैं और इसको कोट करता हूं। वचन बत्तीस तीन से पांच में लिखा है, जब मैं चुप रहा तब दिन भर कराते कराते मेरी हड्डियां पिघल गई, क्योंकि रात दिन मैं तेरे हाथ के नीचे दबा रहा। ये एक व्यक्ति परमेश्वर से प्रार्थना में कहता है। और मेरी तरावट धूप काल की सी झुर्राहट बनती गई। जब मैंने अपना पाप तुझ पर प्रकट किया और अपना अधर्म ना छिपाया और कहा, मैं परमेश्वर के सामने अपने अपराधों को मान लूंगा, तब तूने मेरे अधर्म और पाप को क्षमा कर दिया। जब पाप छिपाता रहा तो बहुत ही बेचैनी से वो निकला, कह रहा मेरी हड्डियां पिघल गई, मेरा जीवन दुर्दशा में आ गया। लेकिन जब अपना पाप माना प्रभु के सामने, तो प्रभु ने मेरे अधर्म और पाप को क्षमा किया, मुझे एक शांत और शुद्ध विवेक दिया। यदि हम अपने पापों को मान ले तो वो हमारे पापों को क्षमा करने और हमें सब अधर्म से शुद्ध करने में विश्वास योग और धर्मी है। विश्वास योग और न्यायी है। क्यों परमेश्वर आज, आज न्याय के अनुसार हमें क्यों क्षमा कर पाता है? न्याय के अनुसार तो दंड मिलता है, लेकिन क्योंकि हमारी सजा को किसी और ने अपने ऊपर उठा लिया, Prabhu Yishu मसीह ने, परमेश्वर के पुत्र ने क्रूस पर हमारे पाप को, पाप के दंड को, पाप की सजा को अपने ऊपर उठा लिया। उसका शरीर हमारे लिए टूट गया, उसका लहू हमारे लिए, हमारे पापों के प्रायश्चित के लिए बहा दिया गया। आज जो विश्वास करता है, पश्चाताप करता है, Prabhu Yishu का लहू उस व्यक्ति को शुद्ध करता है, क्षमा कर देता है। ना केवल ये, Prabhu Yishu तीसरे दिन जी उठा। और इसलिए परमेश्वर पिता मेरे पाप के लिए अब दोबारा सजा नहीं दे सकता, क्योंकि Yeshu मसीह ने मेरे पाप की सजा उठा ली, इस जगत के पाप की सजा उठा ली। लेकिन विश्वास करके वो क्षमा मेरे खाते में पहुंचती है।
तो इसलिए हर पापी को पछताप करके Prabhu Yishu पर, उसके बलिदान पर विश्वास करना है, है ना? सब अपने जीवन की बातें परमेश्वर के साथ आज ठीक कर लें, कल के लिए इंतजार ना करें। परमेश्वर की आज्ञा है कि हर मनुष्य हर जगह अपने पापों से मन फिराए, क्योंकि न्याय का दिन निकट है। Bible बताती है कि आने वाले दिन बुरे होंगे, अच्छे नहीं हो सकते। केवल जो अपना जीवन परमेश्वर के हाथ में दे देते हैं उन्हीं के लिए प्रतिज्ञा है कि जो परमेश्वर से प्रेम करते हैं उनके लिए सब बातें मिलकर भलाई ही पैदा करेगी, जो उसकी योजना के अनुसार बुलाए गए। तो प्रार्थना कीजिए, Prabhu Yishu आपको आशीष दे।